बुद्ध मांस खाते थे या नहीं खाते थे, इस पर बहुत बड़ी बहस हो सकती है और ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है। जितने भी दुनिया में जीव हैं उनको नहीं पता कि वो शाकाहारी हैं या मांसाहारी हैं, वो भोजनहारी हैं, ये सबको पता है। उनको अपना जीवित रहने के लिए भोज्य पदार्थ, भोजन के योग्य पदार्थ चाहिए जिसको वो खाते हैं। जब मनुष्य के अंदर चेतना आई और मनुष्य ने अपना वर्चस्व स्थापित करने की कोशिश की और बिना मेहनत के दुनिया से, लोगों से अपना खाना, अपना पानी या उनका जो संसाधन है वो छीनने का अभ्यास किया और उसके तरीके बनाए, तो उनमें से एक तरीका था शाकाहारी और मांसाहारी। ऐसा बताया जाता है, जो बाबा साहब अंबेडकर ने किताब लिखी है, भारत के अंदर जो वमन लोग बाहर से आए, जो वम लोग बाहर से आए, वे लोग जंगलों में जानवर उठा के ले जाते थे या जानवरों को पकड़ लेते थे, जो पालतू जानवर भारत के यहाँ के लोगों के होते थे। चोरी कर कर, आज भी जानवर चोरी होते हैं गांव के अंदर, और उन जानवरों को वो जंगल में ले जाकर मारते थे, उनको पकाते थे, आग पर सेकते थे और उनको खाते थे। इससे भारत के जो किसान, जो यहाँ के लोग थे, वो बहुत ज़्यादा परेशान थे। उनके जो जानवर थे वो उनकी जीविका थी, क्योंकि जानवर उनका हल चलाते थे, जानवर उनको दूध देते थे, जानवर उनको खाल देते थे, जानवर उनको मांस देते थे मरने के बाद। यहाँ के अधिकतर लोग मरने के बाद अपने जानवरों का मांस खाते थे या छोड़ देते थे। इससे जब बहुत ज़्यादा यहाँ के लोग परेशान हो गए, तब बुद्ध ने उनकी परेशानी को दूर करने के लिए जो बलि के रूप में, बलि मतलब टैक्स, टैक्स के रूप में जो जानवर लेके जाते थे, जो यहाँ राजा राजतंत्र के लोग थे या जो ऐसे लोग जो इस बहाने से जानवरों को चुराते थे, उनका विरोध किया और जानवरों को मारने का पूरा विरोध किया, जिससे लोग बुद्ध के साथ हो गए और बुद्ध की मान्यता बढ़ गई। बुद्ध की मान्यता बढ़ने से जो लोग जानवर उठा के ले जाते थे या बलि में जानवर लेते थे टैक्स के रूप में, उनकी मान्यता घट गई। लोगों ने उनकी मान्यता नहीं मानी, उनका वजूद खत्म होने लगा, उनका अस्तित्व खत्म होने लगा। उन्होंने अपने अस्तित्व को बचाने के लिए फिर जानवर का काटने मारना बंद किया, ना केवल बंद किया बल्कि उन्होंने ये भी ऐलान किया कि आज के बाद से हम किसी खास जानवर का जो ज़्यादा पाया जाता था उसका मांस नहीं खाएंगे। इससे क्या हुआ कि बुद्ध की मान्यता घट गई और लोगों में उन लोगों की मान्यता बढ़ गई कि ये लोग तो मांस भी नहीं खाएंगे। और उन्होंने जब देखा कि उनका वर्चस्व, उनका अस्तित्व दोबारा से कायम हो गया, तो उन्होंने एक खास जानवर को फिर पूजना और फिर उसकी मान्यता और फिर उसकी महानता और फिर उसको चरम पर जाके स्थापित किया। इससे उनको पॉलिटिकल फ़ायदा बहुत ज़्यादा हुआ। जो लोग बुद्ध की तरफ मुड़ गए थे वो लोग उनकी तरफ मुड़ गए और जानवर के ना मारने से और जानवर को पूजने से और जानवर की महिमा करने से उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। ये बात डॉक्टर अम्बेडकर ने अपने वॉल्यूम में लिखी है और बताई है किस तरह से एक खास जानवर की वजह से एक अस्तित्व जो खत्म होने के कगार पे था वो दोबारा से बच गया और मजबूत हो गया। दुनिया में जितने भी लोग हैं उनको दो भागों में डिवाइड किया गया, मांसाहारी और शाकाहारी। कुछ ऐसे लोग थे जो दोनों चीज खाते थे, यानी मांस भी और साग सब्जी भी। ऐसे बहुत कम लोग हैं जो सिर्फ मांस ही मांस खाते हों और ऐसे बहुत कम लोग हैं जो सिर्फ साग ही साग खाते हों। अधिकतर लोग ऐसे हैं जो दोनों चीज़ें खाते हैं, क्योंकि मनुष्य की जो जीविका रही है, जो उसका भोज्य पदार्थ रहा है, वो सभी तरह का रहा है, चाहे वो सी फूड हो, समुद्र से मिलने वाला कोई भी जानवर हो, या वो कोई भी जानवर जीव पृथ्वी पर मिलने वाला हो जो जहरीला ना हो और जो मनुष्य के लिए नुकसान ना करता हो। और साग सब्जी में उसने सारे एक्सपेरिमेंट किए, जो भी साग सब्जी उसके स्वास्थ्य के लिए अच्छी हो सकती है वो सारी की सारी उसने अपने भोज्य पदार्थ में शामिल की। पर दुनिया के अंदर जो जीव का मांस है, यानी जो मांस होता है, उसको पॉलिटिसाइज किया गया, उसका राजनीतिकरण किया गया और उसको मनुष्य से मनुष्य से लड़वाने का प्रबंध किया गया। कुछ देशों में एक जीव नहीं खाते और बाकी सारे खाते हैं, दूसरे देश में उस जीव को भी खाते हैं पर किसी और जीव को नहीं खाते। यानी सबने अपने पॉलिटिकल फायदे के लिए किसी ना किसी जीव की महिमा को या तो ऊपर कर दिया है या किसी ना किसी जीव की महिमा को नीचे कर दिया है। और खाते सब लोग मांस ही हैं, क्योंकि अधिकतर देश ठंडे हैं और ठंडे देशों में बिना हैवी प्रोटीन के व्यक्ति बच नहीं सकता और हैवी प्रोटीन मांस से आता है। पर बुद्ध ने मांस खाया या नहीं खाया, ये प्रश्न इसलिए भी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि भारत के अंदर जब कोई Buddhist होता है और जब वो अबौद्ध से बात करता है, जो नॉन Buddhist होता है उससे बात करता है, तो वो नॉन Buddhist लोग Buddhist लोगों को घेरते हैं और उनसे ये कहते हैं कि आप बताइए कि बुद्ध मांस खाते थे या नहीं खाते थे।
क्योंकि बुद्ध ने अपने पंचशील में पाणातिपाता वीरमणि सिक्खा पदंग समाधिया की बात कही है। पाणातिपात मतलब प्राण का पतन नहीं करना, अकारण ये जीव की हत्या नहीं करनी है, ऐसा उन्होंने कहा है। पर कभी उन्होंने ये नहीं कहा कि आपको मांस खाना है या नहीं खाना है, ये बात उन्होंने कभी नहीं कही। इसके अलावा उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि अगर कोई जीव आपके ऊपर हमला करता है या आपकी हत्या करने वाला होता है या आपको मारने वाला होता है तो आप उसके प्राण छोड़ दें, यानी प्राण का पतन ना करें। तो आपने उस सेंटेंस को कहाँ लेना है, कैसे लेना है, ये आपकी बुद्धि पर, आपके सहज ज्ञान पर है। क्योंकि पाणातिपाता वीरमणि तब है जब आप बिना बात के किसी जीव की हत्या करने जा रहे हैं, बिना कारण के किसी जीव की हत्या करने जा रहे हैं, कोई कारण नहीं है और आप जीव की हत्या करेंगे तो खास तौर से भिक्खुओं के लिए वो निषेध था, क्योंकि भिक्खुओं को नहीं करना चाहिए। अकारण अगर किसी जीव की हत्या करते हैं तो भिक्खु के तप और साधना में, Vipassana में खलल पड़ता है और उनको मोक्ष प्राप्त होने में दिक्कत आती है। जो लोग Vipassana करते हैं वो जानते हैं। पर बुद्ध जानते थे कि ये जो जीव है, जितने भी जीव हैं प्रकृति के अंदर, ये किसी ना किसी फूड चैन में आते हैं, यानी हायर फूड चैन से लेके लोअर फूड चैन, यानी कि जो खाद्य श्रृंखला है, जो भोज्य श्रृंखला है, जो भोजन की श्रृंखला है, जो भोजन की सीरीज है, जहां सबसे ऊपर वाला भोजन खाने वाला जो जीव है या प्राणी है या पक्षी है, वो नीचे वाले को खाता है और उसके नीचे वाले को खाता है और सबसे नीचे वाला साग सब्जी को खाता है। यानी जो सूर्य से प्राप्त साग सब्जी है, उस साग सब्जी से नीचे से लेके ऊपर तक बहुत सारे जीव पलते हैं। तो जीव सारे के सारे एक दूसरे का भोज्य पदार्थ होते हैं और ये फूड चैन अगर टूट गई तो प्राकृतिक नियम टूट जाएंगे और प्राकृतिक नियम अगर टूट जाएंगे तो पृथ्वी तहस नहस हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। क्योंकि बुद्ध को जितना सहज और जितना सरल और जितना गूढ़ और जितना गंभीर ज्ञान प्रकृति के बारे में, प्रकृति के बारे में, नेचर के बारे में रहा है, अभी तक किसी को इतना रहा नहीं है, क्योंकि उन्होंने सारे काम प्रकृति से सीखे हैं और उनका जो धम्म है उसको भी प्राकृतिक नियमों पर आधारित ही बोला जाता है और बताया जाता है। तो फूड चेन खराब ना हो, इसलिए बुद्ध ने कोई अति का नियम नहीं दिया और जो प्राकृतिक नियम था वही दिया। उन्होंने कभी नहीं कहा साधारण मनुष्य से कि आप मांस खाएं या ना खाएं। उन्होंने कभी नहीं कहा भिक्खु से कि आप मांस खाएं या ना खाएं। उन्होंने भिक्खु के खाने के नियम बनाए जो पिंडपात नियम होते। पिंड माने होता है पिंडी, पिंड माने जैसे लड्डू होता है तो पहले चावल को लड्डू बना के खाया करते थे। आज भी बिहार के अंदर और मद्रास साउथ के अंदर सब लोग चावल की पिंडी बनाते हैं और फिर खाते हैं, तो उसको पिंडपात बोलते हैं। तो पिंडपात करने के लिए मंसोदन भी होता था। मंसोदन मतलब मांस का चावल, जिसको आज बिरयानी बोलते हैं, चावल मांस। तो चावल मांस भी होता था उस समय। तो बुद्ध ने सारी बात देखते हुए कभी कोई ऐसा आदेश या ऐसा ऑर्डर नहीं दिया जो अप्राकृतिक हो, क्योंकि भिक्खुओं के लिए नियम था कि भिक्खु अगर जब पिंडपात के लिए जाएंगे, पिंडपात चारिका करेंगे, यानी चलेंगे खाना इकट्ठा करने के लिए, अपने भिक्खु संघ के लिए खाना इकट्ठा करने के लिए जाएंगे, तो उनके जो भोजन पात्र है, जो उनका पिंड पात्र है, उस पात्र में, उस बर्तन में जो भी डाल देगा खाना और जैसा भी पका हुआ खाना डाल देगा वो उनको स्वीकार होगा। वो नहीं देखेंगे कि वो कैसा खाना है और कैसा नहीं है। और जब वो भजन से ये देखेंगे कि अब ये खाना भिक्खु संघ के हिसाब से या जो वो भिक्खु संघ जहाँ भी है उसके हिसाब से सफिशियंट है आज के लिए, तो खाना मांगना बंद कर देंगे और उस खाने को मैश करके खाएंगे, यानी कि सारे खाने को मिलाकर खिचड़ी की तरह घोटेंगे और फिर वो खाएंगे, जिससे कि किसी के घर के अगर अच्छा खाना, स्वादिष्ट खाना है और किसी के घर का कम स्वादिष्ट खाना है तो उनके मन में स्वादिष्ट खाने के प्रति बहुत ज़्यादा राग ना आए और जो अस्वादिष्ट खाना है उसके प्रति कहीं उनको द्वेष ना आए। तो राग द्वेष से मोर मुक्त रहते थे, इसलिए वो खाने को मिक्स करके खाने का नियम उन्होंने बनाया ताकि उनको पता ही ना चले किस घर के खाने का स्वाद कैसा था, वरना भिक्खु एक ही घर में बार बार जाएगा और उस घर का लेगा और दूसरे घर से उपेक्षा करेगा, तो फिर वो मोक्ष प्राप्त नहीं कर सकता। ये नियम उनके थे। तो भिक्खु संघ में जो बुद्ध थे वो भी उस नियम का पालन करते थे और जैसा खाना उनको मिलता था वैसा मैस करके बंटता था। ऐसा नहीं है कि बुद्ध का खाना अलग से आता था और बाकी भिक्खु संघ का अलग से। जो खाना भिक्खु संघ इकट्ठा करता था वो मैस होता था, मिक्स होता था और उसी में से थोड़ा थोड़ा सबको मिलता था। किस घर ने क्या दिया ये किसी भिक्खु को नहीं पता होता था। भिक्खु दावत की तरह नहीं खाते। जैसे किसी को आपने बुलाया और उसके आगे आपने टेबल सजा दी और उस पर पचास उसमें खाने की डिश लगा दी और बढ़िया से बढ़िया भोजन पदार्थ, तो फिर बैठ के जो पसंद आया वो देख के खाना, ऐसा भिक्खु नहीं खा सकते थे। आज भी ये नियम है कि भिक्खु ऐसा खाना नहीं खा सकते। थाईलैंड जैसे देशों में वो नियम चलता है, पर भारत जैसे देश में भिक्खु अभी विनय का पालन नहीं करते, सील का पालन नहीं करते, इसलिए वो जो पिंड पात्र है उसको लेकर नहीं चलते और लोगों के यहाँ दावतें उड़ाते हैं और दावतें करते हैं जो धम्म के विरुद्ध है और जो विनय के विरुद्ध है। और आप इस धम्म में शामिल मत होइए। अगर आप किसी भिक्खु को भोजन के लिए बुलाते हैं तो अच्छा रहे कि भोजन उनके विहार में ही पहुंचा दें। उससे भी ज़्यादा अच्छा है कि आप भिक्खु को बुलाते हैं सामूहिक रूप से तो सब उनको घर के बाहर बैठा के और मैस करके खाना उनके पात्र में देना चाहिए, ताकि उनको राग द्वेष भोज्य पदार्थ से ना लगे और आप उसके पाप के भागीदार ना हो। तो यहाँ जो लोग हैं वो कहते हैं कि बुद्ध ने जीव हत्या के लिए मना किया है तो Buddhist लोग मांस क्यों खाते हैं? दरअसल उन्होंने जीव हत्या के लिए मना किया, पर मांस खाना या नहीं खाना है उसके लिए उन्होंने कभी कुछ नहीं कहा, क्योंकि जितने भी नियम उन्होंने बनाए वो मोस्टली नियम, अधिकतर नियम भिक्खु संघ के लिए और भिक्खुणी संघ के लिए हैं। 227 नियम जो नर भिक्खु हैं उनके लिए हैं, और जो 311 हैं जो भिक्खुणी हैं यानी कि जो फीमेल मंक्स हैं उनके लिए हैं।
तो उनके लिए नियम अलग से हैं और जो साधारण लोग हैं, जो श्रमण लोग हैं, उनके लिए नियम अलग से हैं। जो साधारण लोगों के नियम हैं उनमें बुद्ध ने कभी भी ऐसा कोई नियम नहीं दिया जिससे किसी व्यक्ति के खाने का, रहने का, पहनने का, बोल का, चाल का, व्यवहार का या उसकी संखति का, संखति मतलब संस्कृति, बाद में संस्कृति बोला गया, उसकी जो संखति है, उसकी जो कल्चर है, वो कहीं डिफ्लेक्ट हो, यानी कि वो अपनी कल्चर में अपने जो उसकी संखति है, जो उसका व्यवहार है, जो उसका आचार है, जो उसका रहन सहन है, जो उसका खान पीन है, उसके लिए वो पूरी तरह से स्वतंत्र है। क्योंकि पुराने समय में लोग जो Buddhist थे वो शिकार बहुत किया करते थे और शिकारियों का बहुत बड़ा एक तबका होता था जिसका काम ही जंगल से जाके मांस को इकट्ठा करना होता था या अंडे इकट्ठा करना होता था, क्योंकि भारत के अंदर जंगल ही जंगल थे और भोज्य पदार्थ इकट्ठा करने के लिए जंगलों से या तो फल लेके आते थे या कुछ लोग खेती करते थे, साग के लोग साग सब्जी उगाया करते थे, कुछ लोग चावल उगाया करते थे, कुछ जंगलों में जाके मांस लाते थे, कुछ अंडे लाते थे और कुछ दूध के लिए जानवरों का पालन करते थे, कुछ उनकी खाल के लिए पालन करते थे। ये सारे काम पहले जंगल से ही पूरे हुआ करते थे। इसलिए भोजन चयन में एक जीव दूसरे जीव को मारता ही मारता है, ये प्राकृतिक नियम है, इसको बदला नहीं जा सकता। पर जो लोग हैं उनको डिवाइड करने के लिए बुद्ध के ही सिद्धांत से ये कहते हैं कि जीव हत्या बंद है और फिर कहते हैं कि आप मांस क्यों खाते हो। जीव हत्या बंद है या जीव हत्या नहीं करनी चाहिए, ये पंचशील में आता है, पर आपने क्या खाना है क्या नहीं खाना है ये पंचशील में नहीं आता, उसमें आपकी छूट है। पर आप हत्या नहीं कर सकते, ये बात बिल्कुल ठीक है। इसलिए पुराने समय में तैयार मांस खाया जाता था या मरे का मांस खाया जाता था। तैयार मांस होता था कि जैसे कोई जानवर मर गया तो उसका मांस खाते हैं, या कोई बड़ा शिकारी जानवर है उसने कोई शिकार किया, जैसे शेर ने मान लो कोई हिरन को मारा तो पूरा हिरन शेर नहीं खा सकता या दो तीन शेर नहीं खा सकते, कुछ हिस्सा बच जाता है, वो जो हिस्सा बच जाता है उसको लेके खाया जा सकता है। या जैसे चील ने कोई मांस का टुकड़ा लेके जा रही है आकाश में और उसकी चोंच से या उसके पंजे से छूट जाता है और वो नीचे गिर के मिल जाता है किसी को, तो उसको खा सकता है। या किसी ने जीव को मारा और उसका व्यापार करता है और उसने उसको काटा है तो आप वहां से उसको परचेज कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। जब आप उसको परचेज करते हैं, खरीदते हैं, तो जो अबौद्ध लोग हैं, जो नॉन Buddhist लोग हैं, वो फिर ये कहते हैं आपने खरीदा क्यों, आपने, आप खरीदेंगे नहीं तो वो जीव हत्या नहीं करेगा, आपने उसमें आप खरीदा है तो इसका मतलब आप उसकी हत्या में भागीदार हैं। ये बात कुछ परसेंट तक सही है और कुछ परसेंट तक गलत है। कुछ परसेंट तक सही इसलिए है क्योंकि अगर डिमांड ही नहीं होगी तो मार्केट में माल नहीं आएगा, यानी कि खरीदारी नहीं होंगे तो फिर जीव हत्या करने के कोई मांस को बेचेगा भी नहीं।
और गलत इसलिए है क्योंकि पृथ्वी पर जितने जीव हैं वो जीव किसी ना किसी का भोज्य पदार्थ है। पहले शिकार करके शिकार बेचा जाता था, लोग शिकार करके लाते थे और मांस को चौराहे पे लाके बेचते थे। जैसे आज के समय साउथ के अंदर मछलियां पकड़ के लाते हैं और मछलियां सड़क पर रखकर बेचते हैं, वैसे ही मांस को भी बेचा जाता था। आज भी बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं जिनमें मांस को खुले में रख के बेचा जाता है, मांस को सुखाया भी जाता है, इसलिए वो भोजन चैन में आते हैं। पर उसमें जो हत्या करता है वो खुद उसका पाप लेता है। तिब्बत के अंदर जो लोग हैं, जो Buddhist लोग हैं, वो कभी हत्या नहीं करते, पर वो मांस खाते हैं। उन्होंने मांस को काटने के लिए या मांस को मारने के लिए एक अलग से जो कसाई है, जो नॉन Buddhist होता है, उसको हायर करते हैं, उसको पैसा देते हैं। तो जो नॉन Buddhist लोग हैं वो कहते हैं बात तो एक ही हुई, आखिर जब मांस आपने खरीदा या दूसरे से कटवाया तो आप उसके पाप के भागीदार हुए। तो आप पाप के भागीदार नहीं होते हैं। पाप के भागीदार इसलिए नहीं होते हैं क्योंकि एक तो आप भिक्खु नहीं हैं। भिक्खु के लिए ये नियम है कि अगर कहीं वो खाना खाता है या खाना खाने के लिए जाता है या बुलाया गया है तो वो अपने मुंह से या अपने मन से या कोई इशारा भी ऐसा नहीं करेगा कि वो भोजन में मांस खाएगा, यानी कि वो इच्छा व्यक्त नहीं कर सकता और वो ऐसा इशारा भी नहीं कर सकता कि उसको मांस पसंद है या मांस खाएगा, या वो मांस के बारे में कोई बात नहीं करेगा। अगर वो इशारा भी करेगा या मन में ये इच्छा लाएगा कि मुझे आज मांस मिल जाए तो मांस खाऊंगा, तो वो मोक्ष प्राप्त नहीं कर सकता। पर साधारण लोग मोक्ष नहीं प्राप्त करते, साधारण लोगों को मुक्ति प्राप्त नहीं करनी होती है। जो साधारण समन होते हैं उनको परिवार पालना होता है, उनको अपने शरीर को तगड़ा करने के लिए भोजन पदार्थ चाहिए और वो भोज्य चयन में आता है। इसलिए वो इस मारने से या इस हत्या से एक प्रेयर करते हैं और उस प्रेयर के आधार पर उसको जीव से उसका मांस को मांगते हैं। और वो प्रेयर होता है कि हमें आपके अपना जीवन बचाने के लिए आपके मांस की आवश्यकता है, हमें आप मान, मांस को प्रदान करें और हमें क्षमा करें। ऐसी प्रेयर अरब के अंदर भी होती है। अरब के अंदर जिसको कहते हैं कि ये हलाल का मांस है, उसमें प्रेयर की जाती है कि हमें आपका मांस चाहिए, आप अपना जीवन हमें दीजिए। ये एक नियम होता है ताकि फूड चेन में खाते समय या उसको ग्रहण करते समय व्यक्ति के अंदर एक निगेटिव फीलिंग ना आए कि हमने कोई जीव हत्या की है। पर किसी भी हालत में अगर आप अकारण से, आपको मांस की आवश्यकता नहीं है और आप फिर भी आप हत्या करते हैं तो आप उसके फिर दोषी सिद्ध हो जाते हैं। इसलिए बुद्ध ने कभी भी किसी को भी फूड चेन के बीच में कोई भी किसी भी तरह की रोक टोक नहीं लगाई, क्योंकि जीव अगर होंगे तो जीवों का उपयोग होगा ही होगा, इसमें कोई शक नहीं है। और दुनिया के अंदर अगर फूड चेन में से मांस खत्म हो जाए, मांस खत्म हो जाए, तो 40 परसेंट लोग भूखे मर जाएंगे। बल्कि बताते हैं कि शायद 60 परसेंट लोग भूखे मर जाएंगे, क्योंकि अधिकतर कोस्टल एरिया में जो तटीय लोग हैं समुद्र किनारे, वो सब मांस पर जीते हैं और जहाँ बहुत ज़्यादा हरियाली है वहाँ मांस बहुत ज़्यादा मिलता है, वो मांस पर जीते हैं और मांस की बाकायदा खेती भी करते हैं ताकि मांस की आपूर्ति पूरी होती रहे। इसलिए जब लोगों को ये कहा जाता है कि आपने मांस खाया तो आपने पाप किया, तो उनको सच में ऐसा लगता है कि उनसे कोई पाप हो गया, पर शायद उनको जानकारी नहीं है, क्योंकि उनके पूर्वज और जो पैदाइश और जो उनका पूरा का पूरा एक खानदान का सिस्टम चला रहा है, उसमें शुरू से लेकर आखिर तक लोग जीवित इसी कारण से हैं क्योंकि उनका भोज्य पदार्थ मांस रहा है। और भोज्य पदार्थ मांस रहना कोई हानिकारक चीज़ नहीं है, क्योंकि शेर का तो भोज्य पदार्थ ही मांस है, वो तो घास खा ही नहीं सकता, वो तो साग सब्जी खा ही नहीं सकता। पर बंदर का जो भोज्य पदार्थ है, कुछ जगह जो डिस्कवरी में बताया जाता है वो मांस भी है और वो फल फ्रूट भी है, क्योंकि बंदर को अपनी जान बचाने के लिए पेड़ पे ऊपर रहना पड़ता है, इसलिए पेड़ पर उसे जो उपलब्ध होता है वो खाता है। तो अधिकतर मात्रा में वो साग सब्जी या फल खाता है और जब उसे मांस मिल जाता है तो मांस भी वो खा लेता है, दोनों ही वो पचा लेता है। उसके दांत भी ऐसे होते हैं जो मांस के काटने के काम आते हैं, जो नुकीले दांत होते हैं खासतौर से वो। तो मांस का जो झगड़ा लगाया हुआ है कि आप मांस खाते हैं या नहीं खाते हैं, ये पॉलिटिकल झगड़ा है, ये प्राकृतिक झगड़ा नहीं है। इसलिए बहुत सारे लोग भारत के अंदर मांस ना खाने को ग्लोरी समझते हैं, मांस ना खाने को बहुत बड़ी बात समझते हैं, और जो मांस खाते हैं उनको हेय दृष्टि से देखते हैं। ये हेय दृष्टि उस समय ज़्यादा हो गई जब भारत के अंदर रिलीजन अलग-अलग आ गए। एक रिलीजन ऐसा आया भारत के अंदर जिसमें लगभग रोज ही लोग मांस खाते हैं। जो क्रिश्चियन लोग हैं, जो मुस्लिम लोग हैं, उनकी परंपरा, क्योंकि जहाँ से वो आए वहाँ मांस ज़्यादा उपलब्ध होता था, तो उन्होंने अपनी कल्चर वहीं से अडॉप्ट कर ली और भारत में साग सब्जी ज़्यादा होते हुए भी वो मांस को ज़्यादा खाने लगे। भारत में मांस बहुत कम खाया जाता था क्योंकि जिन एरिया में साग सब्जी है वहाँ साग सब्जी ज़्यादा खाई जाती थी और जब उपलब्ध हो तो मांस भी खाया जाता था। पर जिन एरिया से जो ईसाई लोग आए और मुस्लिम लोग आए और उन्होंने अपनी कल्चर यहाँ प्रसारित की, वहाँ मांस ज़्यादा खाया जाता है। तो मांस खाने वाले जो लोग हैं उनको ही दृष्टि से देखने का पॉलिटिकल एक सिस्टम बना और लोगों के दिमाग में ये बात डाली गई कि मांस खाना खराब होता है, मांस खाना पापयुक्त होता है, मांस खाने से जीव हत्या होती है, मांस खाने से आपने जीव हत्या की है, आप जीव हत्या के कारण बने हो। इससे वो डिमोलाइज होता है, इससे वो मानसिक रूप से टूटता है। ये बहुत पुरानी बात है, जो बात बुद्ध के साथ हुई, जो बात बुद्ध को जीतने के लिए या अपने वर्चस्व को कायम करने के लिए लोगों ने इसको फैलाया और उस समय वो कामयाब रहे, वही बात वो लगातार आज भी फैलाते हैं। खासतौर से जो फीमेल होती हैं उनके सॉफ्टवेयर में कोमलता, उनमें करुणा, उनमें ममता, उनमें प्यार ज़्यादा होता है।
तो वो हर हालत में ये कहती हैं कि नहीं, मांस नहीं खाना चाहिए। दरअसल मांस खाने को मना नहीं करते, वो ये कहते हैं कि जीव हत्या नहीं होनी चाहिए, जीव हत्या का कारण नहीं होना चाहिए, ये बातें वो बोलते हैं। पर जीव हत्या जो सबसे ज़्यादा भारत में होती है वो वही लोगों की फैक्ट्रियां हैं जो लोग मांस नहीं खाते। यानी मांस नहीं खाने वाले लोगों ने मांस काटने की और जीव हत्या की बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां खोल रखी हैं और उसके लाइसेंस दे रखे हैं। मांस नहीं खाने वाले लोगों ने या मांस नहीं खाने का प्रचार करने वाले लोगों ने जानबूझकर यहाँ से मांस को सप्लाई करके बाहर भेजा गया था ताकि उनको पैसा मिले। तो सबसे बड़ी जीव हत्या के कारण वो लोग हैं जिनकी बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां हैं। सबसे बड़े जीव हत्या के कारण वो लोग हैं जो यहाँ से लाइसेंस देते हैं कि मांस को एक्सपोर्ट किया जाए। सबसे ज़्यादा जीव हत्या के कारण वो लोग हैं जो जीव हत्या को रोकने के लिए सिर्फ नाटक करते हैं पर जीव हत्या रोकना नहीं चाहते। अगर वो चाहें तो एक सेकंड में ये ऑर्डर पास कर सकते हैं कि आज के बाद में भारत में जीव हत्या अवैध है और किसी को लाइसेंस नहीं दी जाएगा और यहाँ से कोई भी मांस का एक्सपोर्ट नहीं होगा। पर कोई करता नहीं, पर पॉलिटिकल माइलेज सब लेते हैं। एक स्टेट में जो जानवर नहीं खाया जाता वो दूसरे स्टेट में वैध है, और जो दूसरे स्टेट में नहीं खाया जाता वो तीसरे स्टेट में वैध है। यानी कि पॉलिटिकल लोग एक स्टेट में जिस जानवर के खाने का विरोध करते हैं दूसरे स्टेट में उसका समर्थन करते हैं, ना केवल समर्थन करते हैं, खुद खाते भी हैं। इसलिए ये समझना चाहिए कि जब कोई आपसे ये कहता है कि मांस खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए तो वो आपको पॉलिटिकल झगड़े में फंसा रहा है। दरअसल खाना क्या खाना है, क्या खाना नहीं खाना है, ये आपका अपना निर्णय है। इसके लिए आपको संविधान भी इजाज़त दे देता है, इसके लिए बुद्ध ने भी इजाज़त दी है, इसके लिए जितने भी संत हैं सबने इजाज़त दी है। कभी किसी संत ने यह नहीं कहा कि आपको क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। और अगर कोई संत ये कहता है कि आपको ये खाना चाहिए ये नहीं खाना चाहिए तो वो संत झूठा है, क्योंकि संत ये कहते हैं कि आपको मन से शुद्ध होना चाहिए, आपका मन जो कर्म है वो अच्छा होना चाहिए, आपका व्यवहार शुद्ध होना चाहिए, आपका व्यवहार एक दूसरे के प्रति अच्छा होना चाहिए, आप में ईमानदारी होनी चाहिए, आप में व्यभिचार नहीं होना चाहिए, आप किसी की हत्या ना, ना करें, ये संत बोलते हैं। पर संत ये नहीं कहते कि आप क्या खाएंगे क्या नहीं खाएंगे, ये हमेशा पॉलिटिकल लोग कहते हैं। इसलिए ये जो प्रश्न है ये पॉलिटिकल प्रश्न है, और भारत में तो पॉलिटिक्स चलती रहती है, इसलिए इस प्रश्न को जीवित रखा जाता है। और इसके लिए लोगों ने अलग-अलग मठ बनाए हुए हैं, अलग-अलग टाइप के साधु बाबा आए हुए हैं, अलग-अलग टाइप के लोगों ने गुट बनाए हुए हैं। उनमें कुछ बहुत सारे गुट अपने आप को सुपर दिखाने के लिए, बड़ा दिखाने के लिए वो कहते हैं कि मांस नहीं खाना चाहिए, मांस को छोड़ देना चाहिए, जबकि वो खुद मांस के बने हुए हैं। उनकी जीभ के जो, जो उनकी जीभ है वो मांस की बनी हुई है, और जीभ 24 घंटे स्वाद देती है खुद जीभ का।
यानी जीभ खुद जीभ का स्वाद देती है और शरीर से दूध प्राप्त होता है, उस दूध को सब खाते हैं, शरीर से खून प्राप्त होता है, उस खून को मांस बताते हैं। ये डिफरेंस देखिए। जबकि आयुर्वेद ये कहता है कि जमीन से प्राप्त जो भी चीज़ होती है वो वेज होती है, वो वनस्पति होती है, वो साग सब्जी होती है, वो शाकाहारी में आती है, और शरीर से प्राप्त कोई भी चीज़ है वो मांसाहारी में आती है, क्योंकि वो शरीर से प्राप्त है। इसलिए जब किसी के खाल को ओढ़ते हैं, किसी की खाल का जूता पहनते हैं, किसी की खाल का बेल्ट बनाते हैं, किसी की खाल का पर्स लेके घूमते हैं, किसी की खाल का जैकेट बनाते हैं, जब किसी की खाल का पानी का पीने का बैग बनाते हैं, तब वो मांस याद नहीं आता उनको, तब वो सब ठीक है उनके लिए। वो खुद मांस के बने हुए हैं, वो कैसा मांस है उनका, उनका जीभ खुद मांस का स्वाद देता है, उनको मांस याद नहीं आता। वो जब अपनी पत्नी को प्यार करते हैं या पत्नी उनको प्यार करती है तो प्यार में वो एक दूसरे की खाल है उसको टच करते हैं, उसको जीभ से टच करते हैं, उसका स्किन का स्वाद लेते हैं। कोई छोटा बच्चा उसको प्यार करते हैं, उसके गाल को चाटते हैं, जानवर भी देखे होंगे एक दूसरे को चाटते हैं, तब वो स्किन का टेस्ट लेते हैं, स्किन का स्वाद लेते हैं। उस समय मांस याद नहीं आता, उस समय मांस समझ में नहीं आता। मांस की इतनी सारी दवाइयाँ बनती हैं, इतने सारे प्रोटीन बनते हैं, इतनी सारी चीज़ें बनती हैं, उसको लोग खाते हैं, वो याद नहीं आता। मांस से इतने सारे इंजेक्शन बनते हैं, मांस से इतनी सारी दवाइयाँ बनती हैं, वो याद नहीं आता। जानवरों के सीरम से इतने बड़े इंजेक्शन बनते हैं, इतने सारे इंजेक्शन लगते हैं, लोग उसको लगवाने के लिए लाखों रुपए देते हैं, मरते हैं, वो उस समय उनको याद नहीं आता। जब कहीं एक्सीडेंट होता है तो किसी का खून खुद चढ़वा लेते हैं, तब उनको वो खून अलग नहीं दिखाई देता, वो खून उनको मांस नहीं दिखाई देता। पर जब पॉलिटिकल मैटर आता है और वोटों का गेन आता है और वोटों की लड़ाई आती है, तो उसमें सारे संत साधु महात्मा सब कूद जाते हैं और फिर वो खुद मांस के बने हुए ये कहते हैं कि मांस से घृणा करो, मांस ठीक नहीं है, मांस अच्छा नहीं है। अगर कोई उनसे पूछे कि उनके जो पूर्वज के पूर्वज के पूर्वज के पूर्वज थे, क्या वो पहले दिन से हल चलाया करते थे, क्या वो पहले दिन से खेती किया करते थे, क्या वो शुरू से ही किसान थे, क्या उन्होंने पैदावार करना सीखा, तो वो सीधे सीधे कर देंगे कि नहीं, उस समय जंगलों में जो मिलता था वो खाते थे, जानवर भी खाते थे और जो वनस्पति से मिलता था पेड़ पौधे से वह भी खाते थे। इसलिए ये झगड़ा बेकार का है, ये अज्ञानता है, लोगों को झगड़े में फंसाया गया है। अच्छे खासी मांसाहारी जो लोग हैं, क्योंकि जो मनुष्य पूरी दुनिया में पाए जाते हैं वो अधिकतर सारे सारे मांस भी खाते हैं और साग सब्जी भी खाते हैं, वो दरअसल भोजनहारी हैं, ना वो मांसाहारी हैं ना वो शाकाहारी हैं। पर उनको लड़ाने के लिए, उनको डिफ्रेंशिएट करने के लिए, उनको अलग करने के लिए जो लोग पहले मांस खाते थे वो मांस खाना छोड़ के लोगों पे दादागिरी करते हैं कि देखो हम मांस नहीं खाते, मांस बेकार की चीज़ है।
ना मांस बेकार की चीज़ है, ना मांस अच्छी चीज़ है। आप अपनी ज़रूरत देखिए कि आपकी ज़रूरत कैसी है। अगर आप ठंड में रहते हैं, आपको हाई प्रोटीन चाहिए तो हाई प्रोटीन मांस से मिलता है। अगर आप कहीं ऐसी जगह रहते हैं जहाँ कोई काम नहीं करते और आपको ज़्यादा हैवी प्रोटीन नहीं चाहिए तो आपको साग सब्जी खानी चाहिए। आपका शरीर इतना तगड़ा है कि वो पचा सकता है मांस को, तो आप मांस खा सकते हैं, पर आपके आंतों में दम नहीं है और आप मांस खाएंगे तो आप बीमार हो जाएंगे। आप अपनी ज़रूरत देखिए, आप देखिए कि आप मांस के साथ कैसा व्यवहार कर सकते हैं और मांस आपके साथ कैसा व्यवहार करेगा आपके पेट में जाने के बाद। ये आपके पेट के ऊपर, आपके मन के ऊपर, आपके शरीर के ऊपर है, कहीं किसी राजनीतिक डिसीजन में फंसने की या उसके ऊपर नहीं है। राजनीतिक लोग हमेशा लड़ाते हैं, उनको बहाने चाहिए, चाहे मांस का बहाना हो, चाहे संस्कृति का बहाना हो, चाहे कपड़े पहनने का बहाना हो, चाहे कैसी भी कल्चर का बहाना हो, कल्चर पे हमला करते हैं, एक दूसरे की कल्चर को, एक दूसरे की संस्कृति को कम ज़्यादा बताते हैं और अपने वोटों को बढ़ाते हैं। इससे बचिए। अगर आप इससे बचेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि बुद्ध ने मांस को हाँ कहा या ना कहा, या बुद्ध ने कुछ कहा भी या नहीं भी कहा, ये प्रश्न आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। और लोग कहते हैं कि बुद्ध की हत्या मांस खाने से हुई, जो चुंद सुनार है उसका मांस खाने से हुई, ये झूठ बात है, क्योंकि बुद्ध को सब पता रहता था। वो कोई जहरीला ऐसा वनस्पति जिसको आप मशरूम बोलते हैं, कोई मशरूम था, उस मशरूम को खाने के बाद उनको समझ में आ गया कि ये जहरीला है। उन्होंने वो चखा, वो Vipassana करते थे, वो जानते थे कि ये अब मेरे, मेरे को छोड़ेगा नहीं, मेरा मौत अंत आ गया है। इसलिए उन्होंने उस जो सूप था, जो कुकुरमुत्ते का सूप था, मशरूम का सूप था, उसको फिंकवा दिया, ज़मीन में दबवा दिया और ये कहा कि चंद इसको किसी और को मत देना। उसके बाद उन्हें पता था कि अब वो बचेंगे नहीं और वो अपनी मौत का इंतजार, इंतजार करते रहे और फिर वो जहरीले पदार्थ के खाने से मर गए। पर मरते मरते भी उन्होंने ये कहा कि इसके लिए चुंद पर ब्लेम मत करना कि चुंद के भोजन से मैं अपना शरीर छोड़ रहा हूँ। जो शुरू में मुझे भोजन मिला था, जो खीर मुझे शुरू में मिली थी, खीर मतलब क्षीर दूध को बुला करते थे, वो भी मेरे लिए जीवनदायी थी और ये मिला है, ये भी मेरे लिए जीवनदायी है, क्योंकि व्यक्ति को आना भी होता है, व्यक्ति को जाना भी होता है, समय आने जाने का कोई ना कोई कारण बहाना बनता ही है, इसमें किसी का दोष नहीं बनता। इसलिए बुद्ध जैसा ज्ञानी और बुद्ध जैसा जानकार आपको पूरी दुनिया में नहीं कहीं मिलेगा, क्योंकि इसलिए बुद्ध को विश्व गुरु बोल-, बोलते हैं और उन्होंने मांस के बारे में और मांस के बारे में आप खाएं या ना खाएं कभी कोई डिसीजन नहीं दिया। उन्होंने सिर्फ अपने भिक्षुओं के लिए कहा था कि आपको पाणातिपाता नहीं करना है। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि। धन्यवाद।